गुजरात में नर्मदा नदी के किनारे दुनिया की सबसे ऊंची सरदार पटेल की प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी अंतरिक्ष से भी साफ दिखाई देती है। अमेरिका के सैटेलाइट नेटवर्क ने इस प्रतिमा की अंतरिक्ष से ली गई तस्वीर ट्वीट की है। ये तस्वीर पंद्रह नवंबर को खींची गई थी। आपको बता दें कि गुजरात में नर्मदा नदी के किनारे बनी सरदार पटेल की ये प्रतिमा एक सौ बयासी मीटर यानी पाँच सौ सत्तानवे फीट की है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी उन कुछ मानव निर्मित संरचनाओं में से एक है जो पृथ्वी के ऊपर से भी दिखाई देती है। गौरतलब है कि पीएम मोदी ने सरदार पटेल की इस प्रतिमा को इकतीस अक्टूबर को देश को समर्पित किया था। एक सौ बयासी मीटर ऊंची सरदार पटेल की प्रतिमा यानी स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए बयालीस महीनों का समय लगा था और करीब चौंतीस सौ मजदूरों और दो सौ पचास इंजीनियरों ने इसे पूरा करने में मदद की थी। इसे बनाने में दो हजार नौ सौ नवासी करोड़ की लागत आई थी। सरदार पटेल की इस प्रतिमा को बनाने के लिए देश के कोने-कोने से लोहा भी इकट्ठा किया गया था। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई अमेरिका में स्थित स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी से दो गुनी है। अमेरिकी सैटेलाइट कंपनी ने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की फोटो को अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर किया है। तस्वीर को अपने ट्विटर पर शेयर करते हुए अमेरिकी सैटेलाइट कंपनी ने लिखा, पाँच सौ सत्तानवे फीट से भारत का स्टैच्यू ऑफ यूनिटी अब दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैच्यू है और ये स्पेस से भी साफ दिख रहा है। आइए आपको एक बार फिर दिखाते हैं स्पेस से कैसे दिखती है statue of unity. Bureau report, Bharat Tak.